हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम IGNOU के असाइनमेंट के बारे में बात करने वाले हैं। IGNOU के असाइनमेंट का लास्ट submission डेट क्या है, हम कब तक अपना असाइनमेंट सबमिट कर सकते हैं, असाइनमेंट हमें सबमिट करना कैसे है, ऑनलाइन ऑफलाइन, उसके बारे में हम डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। एक लाइन में बोलूँ तो IGNOU के असाइनमेंट की submission की लास्ट डेट 30 सितंबर है। और जो भी आप असाइनमेंट बना रहे हो किसी भी सब्जेक्ट का, किसी भी आपने जो भी कोर्स कर रहे हो, चाहे डिग्री हो, सर्टिफिकेट हो, डिप्लोमा हो, उन सभी के असाइनमेंट के अंदर में ही लास्ट डेट मेंशन होता है कि ये लास्ट डेट है। ठीक है, चाहे आप किसी भी सेशन का बनाओ, चाहे जनवरी सेशन हो, चाहे आपका जुलाई सेशन हो, उसी के अंदर में मेंशन होता है। पर नॉर्मली जो अपडेट है अभी तक का, 30 सितंबर आपका लास्ट डेट submission की है। और हर बार लास्ट डेट आगे पीछे होती है और इस बार भी हो सकती है, कंफर्म चांसेस रहते हैं। ठीक है, रीजनल सेंटर का जो भी मतलब रीजनल सेंटर है वो तय करता है कि हमारा submission का लास्ट डेट क्या रहने वाला है। अब रीजनल सेंटर होता क्या है, तो दिल्ली के अंदर में 3 रीजनल सेंटर है, मतलब दिल्ली को टोटल 3 जोनों में बांटा गया है और हर एक रीजनल सेंटर के अंदर में स्टडी सेंटर आते हैं जहां पर हमारी क्लासेस लगती हैं। तो हर एक स्टडी सेंटर का एक रीजनल सेंटर होता है प्रॉपर। तो आपका स्टडी सेंटर का क्या रीजनल सेंटर है, आप उस रीजनल सेंटर के अंदर में विजिट करके अपना असाइनमेंट की submission का लास्ट डेट पता लगा सकते हैं, या फिर आप अपने स्टडी सेंटर में विजिट करके अपना असाइनमेंट की submission की लास्ट डेट पता लगा सकते हैं, जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ, इस तरीके से हमारा असाइनमेंट सबमिट होना है इस डेट तक। अब यहाँ पे हमें एक बात करें कि ऑनलाइन होगा ऑफलाइन होगा, सबमिट किस तरह से करना है, क्योंकि बहुत सारे डाउट हैं, बच्चे में डाउट है कि यार किस तरह से असाइनमेंट हमारा सबमिट होने वाला है। तो इसका भी जो क्वेश्चन होता है इसका आंसर रीजनल सेंटर के पास ही होता है। अलग अलग रीजनल सेंटर, ठीक है, अलग अलग तरीके से अपना तय करते हैं कि हम ऑनलाइन लेने वाले हैं। ठीक है, अब रीजनल सेंटर के अंदर मान लो दिल्ली के अंदर में कई सारे स्टडी सेंटर है, तो कुछ स्टडी सेंटर ऑनलाइन ले रहे हैं, कुछ स्टडी सेंटर ऑफलाइन ले रहे हैं, और कुछ स्टडी सेंटर ऑनलाइन भी ले रहे हैं ना, तो उसमें लड़कियों का ऑनलाइन ले रहे हैं, लड़कों का ऑफलाइन ले रहे हैं। ठीक है, तो इस तरीके का भी ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेगा। तो ये इसके बारे में हमें जानकारी कैसे पता चलेगा, तो एक तरीका है ये है कि आप डायरेक्ट स्टडी सेंटर पर विजिट कर लें या फिर अपना रीजनल सेंटर पर विजिट कर लें, जहाँ से आपको इसके बारे में अपडेट मिल जाएगा। नहीं तो दूसरा तरीका मैं आपको अभी आगे वीडियो में बताने वाला हूँ, उसको वीडियो को पूरा देखें, जिससे आपको यहाँ पर समझ में आ जाएगा। आपको करना है कि अभी गूगल पे जाना है, IGNOU लिखना है, ये पेज आपका ऑफिशियल वेबसाइट खुलकर आ जाएगा। जैसे ही खुलकर आएगा तो रीजनल नेटवर्क के ऊपर में क्लिक करना है। रीजनल नेटवर्क पे क्लिक करोगे तो नीचे में रीजनल सेंटर का ऑप्शन दिख जाएगा। रीजनल सेंटर पे जैसे ही क्लिक करोगे तो एक नया पेज खुल के आ जाएगा रीजनल सेंटर का। ठीक है, रीजनल सेंटर के यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में रीजनल सेंटर वेबसाइट का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे ही रीजनल सेंटर के वेबसाइट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया के अंदर में IGNOU के जितने भी रीजनल सेंटर हैं, आरसी हैं, सभी का यहाँ पे डिटेल दिख जाएगा आपको। अब देखो, चाहे आप अगरतला से बिलोंग करते हो, चाहे आप विजयवाड़ा से बिलोंग करते हो, चाहे आप कोहिमा से बिलोंग करते हो, जम्मू से, इम्फाल से, कहीं से भी करते हो, सभी का डिटेल यहाँ पर है। आप कहीं से भी हो, किसी भी जगह से स्टूडेंट हो, ठीक है, आप अपने रीजनल सेंटर पर जाके क्लिक करके उसके बारे में डिटेल वहाँ पे निकाल सकते हो कि क्या आपका असाइनमेंट का लास्ट डेट है। अगर वहाँ पे वेबसाइट पे उनके नहीं आ रहा है तो आपको करना क्या होगा, आपको विजिट करना होगा अपने स्टडी सेंटर में या रीजनल सेंटर में, जहाँ से आपको अपडेट मिल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मैंने दिल्ली 2 पे क्लिक किया क्योंकि दिल्ली के अंदर में 3 रीजनल सेंटर हैं, तो दिल्ली टू का रीजनल सेंटर आ गया आपकी स्क्रीन पर, ठीक है। यहाँ पे जब मैं नीचे ड्रैग करता हूँ तो यहाँ पे प्रॉपर एक Assignment submission गाइडलाइंस का एक टैब बना हुआ आ रहा है। उस पर जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ ये लिंक नया खुल के आ जाता है, एक पेज पेज नया पेज आ जाता है। तो यहाँ पे दो हैं, ठीक है, दो लिंक आ रहे हैं। एक तो क्लिक हेयर फॉर गाइडलाइंस, तो गाइडलाइंस पे क्लिक करता हूँ तो एक नया पेज खुल के आता है कि गाइडलाइंस क्या है IGNOU के Assignment submission करने का। तो यहाँ पे प्रॉपर एक गाइडलाइंस दे रखा है, ठीक है। यहाँ पे गाइडलाइंस को आप पढ़ सकते हो कि कैसे कैसे करना है, पीडीएफ कितनी एमबी की होनी चाहिए, क्या होना चाहिए, पीडीएफ किस तरह से होना चाहिए, ठीक है, वो सारा यहाँ पे बता रखा है। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है कि लास्ट डेट क्या है, तीस सितंबर तक आपको असाइनमेंट यहाँ पे सबमिट करना है। ये दिल्ली के रीजनल सेंटर टू का अपडेट है, नोटिफिकेशन है, ठीक है। वापस से मैं अगर इस पेज पे आता हूँ तो यहाँ पे दूसरा जो लिंक था वो instruction for link for submission assignment के बारे में था। इसके अंदर में नॉर्मली दिल्ली के रीजनल सेंटर टू के अंदर में जो भी स्टडी सेंटर आते हैं, जैसे देखो विवेकानंद वाला स्टडी सेंटर हो गया, ठीक है, नीचे ड्रैग करोगे तो बहुत सारे स्टडी सेंटर आपको दिख रहे हैं, ठीक है। भगवान दास रोड पर जो स्टडी सेंटर है, मतलब अलग अलग स्टडी सेंटर का तरीका क्या है ऑनलाइन submission करने का, ठीक है, वो यहाँ पे बता रखा है, ठीक है। ईमेल के थ्रू submission कर सकते हो, इस असाइनमेंट को सबमिट कर सकते हो, तो मेल आईडी दे रखा है, ठीक है, मेल करके अपना असाइनमेंट सबमिट कर सकते हो। अगर मेल के थ्रू नहीं कर रहे हो तो यहाँ पे गूगल फॉर्म का लिंक दिया रहता है, गूगल फॉर्म के थ्रू कर सकते हो। अब जैसे यहाँ पे मेल आईडी दे रखा है तो इनके मेल आईडी पर डायरेक्टली अपना असाइनमेंट के पीडीएफ बनाकर आप अपलोड कर सकते हो, तो वो भी आपका अपलोड हो जाएगा सक्सेसफुली। यहाँ पर आपका स्टडी सेंटर कोड दे रखा है तो अपना स्टडी सेंटर कोड जरूर मैच कर लें, ठीक है, जो भी आपका स्टडी सेंटर कोड है उसके हिसाब से अपना असाइनमेंट सबमिट करें, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे आप देखो कुछ असाइनमेंट तो डायरेक्टली ऑनलाइन ले रहे हैं, जैसे अब इस सेंटर का आप बात करोगे, ठीक है, तो यहाँ पे ऑनलाइन अहिल्याबाई कॉलेज का हैगा जो ऑनलाइन ले रहे हैं, यहाँ पे आपको डायरेक्ट मेल आईडी दे रखा है, मेल पे अपलोड करना है। पर नीचे में देखोगे तो नीचे में यहाँ पे दे रखा है कि स्टडी सेंटर में ऑफलाइन होने वाला है, ठीक है, हार्ड कॉपी में सबमिट होगा। तो अलग अलग स्टडी सेंटर का अलग अलग, ठीक है, यहाँ पे रूल रेगुलेशन बने हुए हैं, तो उनके हिसाब से आपको पता करना पड़ेगा। तो जो भी आपका स्टडी सेंटर है आपको एक बार वहाँ पे विजिट कर लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा, नहीं तो आपको जो मैंने तरीका बताया कि रीजनल सेंटर पे आओ, रीजनल सेंटर पे आने के बाद जो इंस्ट्रक्शन दे रखा है उनको पढ़ लो, जिसको आपको समझ में आ जाएगा कि आपका स्टडी सेंटर का किस तरीके से लिया जा रहा है। अगर आप कहीं और से बिलोंग करते हो तो यहाँ पे पूरा दिया हुआ है लिस्ट, अगरतला से लेकर पूरा विजयवाड़ा तक, ठीक है, विशाखापट्टनम तक, आप उसमें क्लिक करके अपना Assignment submission के लास्ट डेट देख सकते हो, ठीक है, जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि क्या आपका Assignment submission का लास्ट डेट है, आपके रीजनल सेंटर ने क्या नोटिफिकेशन जारी किया है, ठीक है। तो ये वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके बता सकते हैं, और भी इस तरह की वीडियोस के लिए, हेल्पफुल वीडियोस के लिए IGNOU से रिलेटेड आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं, और टाइम टू टाइम आपको इस तरह की वीडियोस मिलती रहेंगी। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.